आज हम लगाएंगे mon stick और mon stick money plant में क्यों लगाई जाती है, कैसे लगा सकते हैं mon stick को मनी प्लांट लगाने के बाद भी। तो आज ये वीडियो है सिर्फ मनी प्लांट के बारे में ही आपको बताएंगे कि मनी प्लांट की ग्रोथ कैसे करें, किस तरीके की मिट्टी ले और कैसे मनी प्लांट को लगाएं। तो आज का वीडियो यही रहेगा, टॉपिक हमारा मनी प्लांट पर। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना बिना स्किप किए। Hello friends, good evening all of you. आप सभी कैसे हैं? I hope सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो इस तरीके से mon stick मैंने बनाना है जो पिछली वीडियो हमारी थी उसमें बताया था। आज हम उस mon stick को लगाएंगे मनी प्लांट में। तो mon stick लगाना फ्रेंड्स बहुत ही जो है ज़रूरी होता है एक तरीके से। यदि आप मनी प्लांट को बिना mon stick के लगाते तो आपका मनी प्लांट है जो सिर्फ एक ही उसमें चलता है, यानी उस प्लांट की ग्रोथ है जो नहीं होती है। तो ये देखिए मेरे मनी प्लांट में जो ये mon stick थी वो ख़राब हो गई थी और जो है बिल्कुल ये लकड़ी गल चुकी है। और जो mon stick के साइड में से जो नारियल का वो बुरादा होता है और वो छिलके होते हैं और जो प्लास्टिक की एक जाली नेट होती है, वो मैंने mon stick है जो नर्सरी से ली थी वो बिल्कुल हमारी ख़राब हो चुकी है। और ये मनी प्लांट है मेरा जो काफ़ी पुराना है और इसकी पत्तियां आप देख सकते हैं मनी प्लांट की जो mon stick के सहारे से चल रही थी, काफ़ी हेल्दी और काफ़ी बड़ी बड़ी पत्तियां हैं। और अब हम इसको निकाल देंगे क्योंकि ये बिल्कुल ख़राब हो चुकी है mon stick है हमारी जो। और ये मनी प्लांट की ग्रोथ है हमारी रुक रही है, इसके कारण है जो वैसे तो सर्वाइव तो कर रहा है पर जो पहले वाली जो टहनियाँ थी मोटी मोटी टहनियाँ, उस तरीके से इसकी टहनियाँ अब नहीं बन पा रही है। आप देख सकते हैं कितनी जो है अच्छे से इसकी ग्रोथ है प्लांट की। और ये हम इसको जो mon stick का जो साइड वाला हिस्सा होता है, जो नारियल के छिलके और उसके अंदर जो कोकोपीट और हमारा कंपोस्ट मिला हुआ होता है जो mon stick बनाते हैं नर्सरी वाले, उसमें ऐड होता है ये चीज़ें, तो हम इसको निकाल देंगे और इसको भी हम नहीं फेंकने वाले हैं। ये भी हमारे जो है यूज़ में आएगा क्योंकि ये बिल्कुल ही लाइट वेट जो खाद है वो हो चुकी है बिल्कुल गल के। और ये देखिए मैं ये रस्सियों से बांधा हुआ था mon stick के साथ है जो मनी प्लांट को, जिससे कि mon stick के सहारे से ये चिपक के चले। तो ये देखिए इस तरीके से कुछ हालत हो चुकी है मनी प्लांट की। जो एक्स्ट्रा हमारी रूटें हैं उनको हम निकाल देंगे। और ये आपको साइड में mon stick दिखाई दे रही है, इसको हम इसमें एडजस्ट करेंगे, दोबारा से लगाएंगे। तो ज़्यादा ओवर रूट होने के कारण भी हमारा प्लांट है जो चाहे तो आप नया पोट दें या उसकी जो है जो रूटें ज़्यादा निकल आती है, एक्स्ट्रा रूटें होती हैं, उनको है जो आप है कट कर दे, तो जिससे आपके प्लांट की है जो दोबारा से जो है ग्रोथ अच्छी होगी, अच्छे से आपका प्लांट है चलेगा। तो ये जो सूखी हुई टहनियाँ हैं, सूखी पत्तियाँ हैं, वो मनी प्लांट की हम सारी है जो निकाल देंगे। ये जो जिल जितना भी हमारे जो mon stick है उसकी जो ऊपर वाली जो परत है उस पर वो प्लास्टिक की एक लेयर लगी हुई थी, उसको हम प्लांट के अंदर से निकाल देंगे और जो प्लांट की जो एक्स्ट्रा टहनियाँ हैं उनको भी हम निकालेंगे। बिल्कुल हम अपने mon stick के सहारे से ऐसे चलाएंगे प्लांट को अच्छे से करके। और ये आपको मैं बता देती हूँ, मनी प्लांट है जो फ्रेंड्स कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है। आप मनी प्लांट को है जो कटिंग है जो ले लें, आप दो तीन इंच की कटिंग लेंगे तो भी आपका मनी प्लांट है ग्रो हो जाएगा। पानी में भी आप कटिंग को लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने अपने होममेड जो बिल्कुल फ्री में ही बनाई हुई है जितनी भी mon stick है, पहले स्टार्टिंग में मैं नर्सरी से लेके आई थी। हर जगह पे इसका रेट है अलग अलग होता है, हर नर्सरी में अलग अलग रेट में आपको प्राइस में मिलती है। छोटी और बड़े साइज़ की अलग अलग mon stick होती हैं। तो आपने भी देखा होगा नर्सरी में mon stick के साथ में ये लगी होती हैं। जो मनी प्लांट है उसके पत्ते देखिए कितने चौड़े होते हैं, यानी मनी मनी प्लांट के साथ है जो mon stick का लगाना इसीलिए कहते हैं हम, और इसलिए अच्छा होता है जिससे कि हमारा प्लांट अच्छे से ग्रोथ करे और उसकी जो पत्तियां हैं काफ़ी बड़ी बड़ी हों। तो ये देखिए जो एक्स्ट्रा मिट्टी थी, एक्स्ट्रा रूटें थी, हम सभी को निकाल देंगे। जो एक्स्ट्रा हमारी टहनियाँ थी वो भी मैंने निकाल दी। बाद में हम जो है mon stick लगाने के बाद उसके साथ साथ है एडजस्ट दोबारा से जो प्लांट होगा मनी प्लांट वाला वो हम रिपोर्ट करेंगे, लगाएंगे दोबारा से इसके अंदर। तो ये मिट्टी देखिए काफ़ी पुरानी मिट्टी है फ्रेंड्स। मिट्टी आपको कैसी तैयार करनी है, मिट्टी में आप है जो कोकोपीट ऐड कर सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट ऐड कर सकते हैं, बालू मिट्टी और जो हमारी garden सोइल होती है उन सभी का मिक्सर कर लें आप। और उसके बाद आप मनी प्लांट को लगाएंगे लगाएंगे तो काफ़ी अच्छे से आपका मनी प्लांट है ग्रोथ करेगा। आप प्लास्टिक का कंटेनर ले रहे हैं तो आप उसमें ड्रेनिंग होल है जो ज़्यादा से ज़्यादा कर ले, जिसमें पानी है जो ठहर के खड़ा ना हो पोट में, जिससे हमारा प्लांट है मनी प्लांट की जड़ें हैं जो ख़राब ना हो। यदि एक बार आपके garden में या आपके घर में मनी प्लांट है जो चल जाता है, जड़ें पकड़ लेता है, तो फिर आपके garden से कभी जाने वाला पौधा नहीं है। तो ये देखिए काफ़ी बड़ी बड़ी पत्तियाँ थी, हम इसको वापस से इसी के अंदर लगा देंगे। चारों तरफ से हम इसकी जो है टहनियाँ हैं बड़ी बड़ी उनको वापस है इसी पोट के अंदर लगा देंगे। जो एक्स्ट्रा मिट्टी थी हमने निकाल दी है। और आप है जो अपने घर पर जो किचन वेस्ट होता है जो डिकम्पोस्ट करते हैं उसको भी आप लगा सकते हैं। ये देखिए हमने ले ली है अपनी मनी प्लांट और हमने कल यानी जो इसके पहले वीडियो आई है वो इसी के ऊपर थी। मनी प्लांट नारियल के छिलकों से हमने बनाई है और ये सूत है जो ये रस्सी हमने यूज़ की है। आप नारियल की रस्सी या किसी कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं, किसी बोरी वगैरह का भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए काफ़ी बड़ी हमने mon stick बना ली है, जिससे कि हमें बार बार इसे बांधने की दोबारा ज़रूरत ना पड़े। अपनी mon stick के सहारे से ही हम इसको चलाएंगे। आप है जो प्लास्टिक की जो मैंने ये काठ की लकड़ी ली है यानी कि, और आप लकड़ी का यूज़ किया है, और आप पाइप वगैरह का भी यूज़ है जो कर सकते हैं प्लास्टिक के पाइप का। और प्लास्टिक का पाइप है आपका लंबे समय तक चलेगा मिट्टी के अंदर। ये जो हमारी लकड़ी है वो थोड़ी सी जो है साल भर आपके चल जाएगी। फिर है ये धीरे धीरे करके गलना स्टार्ट हो जाती है लकड़ी मिट्टी के अंदर। तो आप है जो प्लास्टिक की पाइप हो तो आपके पास प्लास्टिक की पाइप का यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसको राउंड शेप भी दे सकते हैं मनी प्लांट को, इसके साइड से चारों तरफ घुमा के मनी प्लांट को जो हमारी mon stick है उसके साथ साथ उससे भी आपकी मनी प्लांट अच्छे से ग्रोथ करेगी। मैंने इसको है जो इस तरीके से ऊपर की तरफ चढ़ाया है बेल को, और जो नोड एरिया होता है आपको उसी को अटैच करना है इसके साथ। जो मनी प्लांट है जो उसका नोड एरिया होता है जहाँ से जो रूटें बनती हैं उसी को आपको जो mon stick के सहारे से लगाना और उसको बीच से है जो बांध देना है जगह जगह से, जिससे कि mon stick के अंदर इसकी जड़ें हैं घुसे अंदर से, तो आपका मनी प्लांट है अच्छी ग्रोथ करेगा। तो इस तरीके से आप मनी प्लांट की जो है mon stick लगा सकते हैं और उसके चारों तरफ से आप मनी प्लांट की जो है बेलें हैं जो उसको है जो इस तरीके से बांध सकते हैं। तो ये देखिए अब हम इनको ऊपर से एक साथ है सभी को एक रस्सी के साथ बांध देंगे और बांधने के बाद हमारा जो है बीच वाले हिस्से को भी हमें जो दो तीन रस्सियों से बांध देंगे, जिससे कि इसकी जड़ें हैं mon stick के अंदर है जाएं और अच्छे से इसकी जड़ें हैं मजबूत हों। तो mon stick के ऊपर से ही आपको पानी डालना है, जड़ों में भी आप पानी डाल सकते हैं, पर आप mon stick के ऊपर से पानी डालेंगे तो आपके प्लांट में है नमी बनी रहेगी। और ज़्यादातर प्लांट ये जो मनी प्लांट होता है ये इंडोर प्लांट होता है और इसको मॉइस्चर पसंद होता है मनी प्लांट को, तो इसमें नमी है जो इसकी मिट्टी में नमी का रहना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप इसमें है जो खाद वगैरह के लिए मैं आपको बता दूं तो आप है इसमें जो दाल का पानी है वो डाल सकती हैं, चावलों का पानी हम जो नीचे सिंक में डाल देते हैं उसका यूज आप अपने मनी प्लांट में कर सकते हैं। इन चीज़ों का आप ये जो लिक्विड फॉर्म में फर्टिलाइज़र है उनको देंगे तो आपका मनी प्लांट है दुगनी तेज़ी से बढ़ता है। और चाय की पत्ती होती है उसका भी आप है जो यूज़ कर सकते हैं अपने मनी प्लांट के लिए। और मनी प्लांट में है जो दूध का पानी होता है, जैसे कि आप है जो दो तीन चम्मच दूध के ले ले, उसमें जो है कैल्शियम की भी कमी आपके प्लांट में है जो भरपूर मात्रा में पूरी हो जाती है। यदि हफ्ते में आप है जो दूध वाला पानी है जो डालते हैं तो पानी में दो तीन चम्मच दूध की मिला के आप हफ्ते दस दिन में डाल देंगे तो आपका मनी प्लांट है इसमें कैल्शियम की कमी है जो अच्छे से पूरी होगी और आपके मनी प्लांट में जो साइन है अच्छी आएगी, पत्तियाँ अच्छी ग्रोथ करेंगी। तो ये देखिए मैंने सभी मनी प्लांट है एक ही पोट में दोबारा से इसको एडजस्ट कर दिया, जो रूट बाउंड हो चुकी थी उनको हमने हटा दिया है, एक्स्ट्रा रूटें थी जो, और दोबारा से हमारा प्लांट है जो ग्रोथ कर जाएगा। तो इस तरीके से मनी प्लांट आप लगा सकते हैं और आप इसको जो है हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं, पर जितना ये mon stick के सहारे से चलता है अच्छे से मनी प्लांट है जो इसकी पत्तियां बड़ी होती है वो आप हैंगिंग वगैरह में लगाते तो इतनी बड़ी पत्तियां आपकी मनी प्लांट की नहीं हो पाती है जैसे कि mon stick के सहारे होती है।
तो इस तरीके से आप mon stick बना सकते हैं अपने घर पर ही फ्री में, और ऐसे आप है जो अपने मनी प्लांट में mon stick को यूज़ कर सकते हैं लगे हुए प्लांट पहले से हो तो। यदि आपका प्लांट नहीं लगा है तो भी आप बीच में पहले mon stick एडजस्ट करें और फिर बाद में अपने जो है मनी प्लांट है या कोई भी प्लांट आप है जो लगाएं, बेल वाला प्लांट, वाइन वाला प्लांट आप लगा सकते हैं mon stick के साथ से, तो काफ़ी अच्छे से आपका प्लांट है ग्रो करेगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड्स, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। यदि चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन के साथ, जिससे कि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर देना। इस तरीके से आप भी है mon stick लगा सकते हैं और mon stick बना सकते हैं बिल्कुल फ्री में। और इस तरीके से आप यदि प्लांट लगाते हैं mon stick के सहारे तो बहुत अच्छे से ग्रोथ होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye all of you, thank you for watching, take care.